समाज के रुप में हमारे सामने आया और समाज में जैसा होता रहा है ये सारी चीजें सूचना के रुप में मिलिया हमारे सामने लेकर आती है और साहित्य हमें क्या हुआ क्या हो रहा है और कई बार क्या हो सकता है उसकी संभावनाईं भी हमारे बीच प्रसुद करता है इसलिए निशित रूप से मीदिया प्रभावी है वर्तमान के लिए लेकिन साहित्य हमारे भूत और वर्तमान को जोड़ते हुए भविश्य का मार्ग प्रशस्त करता है क्योंकि मानव समाज एक ठहरा हुआ समाज नहीं है मानव की सब्यता का विकास उसके संस्किति का विकास उसकी समाज के विकास साहित्य उस विकास के मार्ग को प्रशस्त करने का काऱ करता है